देखो बेटा, करियर किसी भी डिग्री का नहीं होता है, भविष्य किसी भी डिग्री का नहीं होता है, व्यक्ति का होता है। आज बॉम्बे के अंदर आपको टॉप डेंटिस्ट पता करना हो तो आपको मालूम चलेगा कि 10-15 डेंटिस्ट हैं जो, जो बहुत टॉप के हैं, ठीक है। कई डेंटिस्ट काम कर रहे हैं उनके साथ में। फिजियोथेरेपिस्ट भी मुंबई के अंदर बहुत अच्छे अच्छे, तब आपके शहर में भी अच्छे फिजियोथेरेपिस्ट होंगे। फार्मेसी, वेटनरी साइंस, बहुत सारे दूसरे फील्ड हैं। ऐसा नहीं है कि MBBS के बगैर के, के अलावा जीवन नहीं है, MBBS नहीं हुआ तो साहब कुछ नहीं हुआ, ऐसा नहीं है। सारे फील्ड का इक्वल सिग्निफिकेंस है। आप उनको, उनको आपस में कंपेयर नहीं कर सकते हैं कि आप ये नहीं बोल सकते हैं कि बीडीएस खराब है, बीएएमएस अच्छा है। आप ये नहीं बोल सकते हैं कि बीएएमएस खराब है, बीएचएमएस अच्छा है। आप ये नहीं बोल सकते हैं कि बैचलर ऑफ यूनानी मेडिसिन जो है वो ठीक नहीं है, बीयूएमएस ठीक नहीं है। हर एक पैथी का अपना एक सिग्निफिकेंस है, उसके अपने पेशेंट है। कई बीमारियां ऐसी होती है जिसका इलाज होम्योपैथी से हो जाता है। कई बीमारियां ऐसी होती है जिसमें एलोपैथिक मेडिसिन किसी किसी को सूट नहीं करती तो वो आयुर्वेदिक मेडिसिन यूज करते हैं। दांत का प्रॉब्लम होगा तो डेंटिस्ट के पास ही जाना पड़ेगा, MBBS के पास जाके दांत नहीं निकलवा सकते हैं आप, आपको डेंटिस्ट के पास जाना पड़ेगा। शहर में अच्छा डेंटिस्ट पता करना पड़ेगा। दांत बहुत सेंसिटिव चीज है, यदि गलत हो गया वो तो कनेक्शन इसका बॉडी के ऊपरी पार्ट से, यानी जो, जो नर्व सप्लाई है वो ब्रेन तक गई हुई है। जिंदगी भर का दर्द हो सकता है, ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया टाइप की तकलीफ हो सकती है कि आपको पिन चुभने की कैसा दिखा लगा है पूरे समय। तो डेंटल सर्जन का अपना सिग्निफिकेंस है। रोड एक्सीडेंट होता है, चेहरा रिक्रिएट करना होता है, डेंटल सर्जन जो है बड़ा इंपॉर्टेंट डॉक्टर होता है, उसमें मैक्सिलोफेशियल सर्जन बोलते हैं उसको। तो डेंटल का अपना स्कोप है बेटा। ये बोलना बिल्कुल ही गलत है कि फार्मेसी में कोई स्कोप नहीं, इसमें कोई स्कोप नहीं, उसमें कोई स्कोप नहीं। स्कोप तो बेटा व्यक्ति में होता है कि तुम जिस फील्ड में जा रहे हो वहां पे तुम सबसे टॉप के व्यक्ति बन जाओगे तो स्कोप आ जाएगा उसमें, ठीक है ना। तो इसलिए आप ये सोचना बंद कर दीजिए। यदि आपका तीसरा, चौथा, पांचवा अटेम्प्ट है और आप आगे एग्जाम देना नहीं चाह रहे हैं तो आप इनमें से कोई एक फील्ड चुनिए। आपको यदि मैं कह रहा हूं आपसे कि यदि आपको बी ए एम एस चुनने का मौका मिले, बी ए एम एस चुनिए। सर्जरी में इंटरेस्ट है आपको और आप यदि वाकई में मार्केट में जो है, देखो बी डी एस में एक ही प्रॉब्लम है, प्राइवेट डेंटल कॉलेज ने बहुत माहौल खराब कर रखा है। गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज आज भी जो है वो टॉप के डेंटिस्ट को प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो डेंटल बुरा नहीं है, बी ए एम एस बुरा नहीं है, बी एच एम एस बुरा नहीं है, बी यू एम एस बुरा नहीं है। भाई बुरी कोई डिग्री नहीं होती है, हर एक व्यक्ति की डिमांड है तब तो वो डिग्री कॉलेज चल रहे हैं। हर एक ये कि हाँ अर्निंग में फर्क हो जाएगा, जितना MBBS डॉक्टर कमाएगा उससे जो है वो बीडीएस थोड़ा कम कमाएगा, जितना बीडीएस कमाएगा उसके आसपास थोड़ा कम B M S B H M S doctor कमाएंगे। तो अर्निंग का थोड़ा सा फर्क हो सकता है बेटा, लेकिन रोजगार तो रहेगा आपके पास। गवर्नमेंट आयुष को बढ़ावा दे रही है, ठीक है। जो तुम्हें चुनना हो वो तुम चुन सकते हो। तुम, तुम ये सोच सकते हो कि तुमको इंटरेस्ट किसमें है। If you really want to become a good surgeon तो बीडीएस कीजिए, बीडीएस के बाद में एमडीएस कीजिए, देन फेलोशिप कीजिए, आप टॉप के सर्जन बन जाएंगे। मैं सच कह रहा हूं, बहुत स्कोप है। और बीडीएस करके बाहर निकलने में भी आसानी होती है। अब्रॉड में भी डेंटल डॉक्टर की बहुत डिमांड है, आप गूगल कर लेना इस चीज को, ठीक है। तो बीडीएस उनके लिए जो सर्जन बनना चाहते हैं उनके लिए, और जिनको जनरल प्रैक्टिस करनी है उनके लिए बीएएमएस बेस्ट रहेगा बेटा।